Now we have reached the last topic of your chapter और ये लास्ट टॉपिक है disorders of the digestive system. अब हम डिस्कस करते हैं diseases that is related to the digestive system. तो जो पहली डिजीज़ है उसको हम कहते हैं ulcer. Peptic ulcer is classically viewed as the condition जिसके अंदर आपका स्टमक जो होता है उसके अंदर ज़ख़म प्रोड्यूस हो जाते हैं और आपके अपने डाइजेस्टिव एंजाइम आपके स्टमक की लाइनिंग को डाइजेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। अगर हम अल्सर के रीजंस की बात करें तो हेलिकोबैक्टर पायरोली जो है इसका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। उसके अलावा आपके non steroidal and anti inflammatory agents भी जो हैं, एंड देन पेप्टिक अल्सर जो है वो ऑल्सो आपकी फैमिली के अंदर ये रन करता है, so that's why it is also a heredity disease. अगर हम इसकी प्रिवेंशन की बात करें तो अगेन आप smoking, aspirin, coffee, tea, alcohol और जो आपने अपना मील जो है वो स्किप नहीं करना, बिकॉज अगर आप अपना मील स्किप करेंगे तो आपके अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स आपके स्टमक की लाइनिंग को जो है वो डाइजेस्ट करना स्टार्ट कर देंगे। इसके ट्रीटमेंट में अगेन आप जो है वो एंट एसिड और मिल्क ले सकते हैं। वॉमिटिंग जो होती है वो आपकी पेन को रिलीव करती है और फिर आपने जो है कुछ ऐसी मेडिसिन्स होती हैं जिससे हम आपके एसिड को सप्रेस कर देते हैं। अब हम बात करते हैं सेकेंड डिजीज़ की, that is the food poisoning. Food poisoning basically ये वो डायरिया होता है, वॉमिटिंग होती है और एब्डोमिनल पेन होती है। ये उस टाइम होता है जब आपकी फूड जो है उसके अंदर टॉक्सिक सब्सटेंसेस होते हैं। इसके अंदर दो इंपॉर्टेंट बैक्टीरियाज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जिसमें पहले का नाम है Salmonella and then second is the Campylobacter. Again prevention में आपके क्योंकि फूड के अंदर टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं तो आपने उनको अवॉइड करना है, हाइजीन फॉलो करनी है, अनबॉइल्ड वाटर आपने यूज़ नहीं करना, फ्रूट्स को अच्छी तरह वॉश करके पील करके यूज़ करना है और जो खाना है वो हमेशा आपने फ्रेशली प्रिपेयर्ड लेना है। इसके ट्रीटमेंट में आपने जब आपको फूड पॉइजनिंग हो जाए तो उसके बाद आपने इजीली डाइजेस्टेड डाइट लेनी, जैसे soup, fruits, drinks, tea and cold drinks लेनी है। एंड देन आपने ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट्स भी लाजमी लेनी है, बिकॉज वॉमिटिंग और डायरिया जो होता है उसकी वजह से आपकी बॉडी सॉल्ट्स जो होती हैं वो बॉडी से रिमूव हो जाती हैं, तो उनको बॉडी सॉल्ट्स के बैलेंस को मेंटेन करने के लिए आपको ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट्स जो होती है वो ज़रूरी होती हैं। एंड देन आपने एंटीबायोटिक्स लेनी होती है ताकि जो बैक्टीरिया है वो किल हो सके और रिमूव हो जाए। उसके बाद हम बात करते हैं डिस्पेप्सिया की। डिस्पेप्सिया आपकी इनकम्प्लीट Digestion होती है और उसके जो सिम्टम्स होते हैं उनमें आपकी बॉडी के या स्टमक में हार्ट बर्न जो होता है वो स्टार्ट हो जाता है।
इसके रीजंस में एक ही बात है कि ज़ाहिर बात है आपके स्टमक के अंदर फूड जो है प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो रही, या समटाइम्स आपके गॉल ब्लैडर जो है वो इतनी सिक्रीशंस नहीं दे रहा जितनी रिक्वायर्ड है। अगर हम इसकी प्रिवेंशन की बात करें तो आपने ऐसे फूड को अवॉइड करना है जो कि आपकी डिस्पेप्सिया को इंक्रीज़ करें। उसके साथ साथ आपने अल्कोहल, टी और फैटी फूड्स को अवॉइड करना है। खाने के फ़ौरन बाद आपने एक्सरसाइज नहीं करनी और खाने के साथ अगर आप सोएंगे तो उसके बाद भी आपके डिस्पेप्सिया हो जाते हैं। इसकी ट्रीटमेंट में जो है वो आपने एंटीबायोटिक्स, पहले आपने रीज़न पता करना है कि रीज़न क्या है, क्यों इस डिस्पेप्सिया हो रहा है, एंड देन आपने एंटीबायोटिक्स लेनी है ताकि अगर स्टमक की मेल फंक्शनिंग में बैक्टीरिया का रोल हो तो वह बैक्टीरिया एलिमिनेट हो जाए। फिर हमारे पास आती है obesity. Obesity nowadays is one of the most common disease in the world और इसको हम मदर ऑफ ऑल डिजीज़ भी कहते हैं। इट इज़ डिस्क्राइब्ड कि जब एक बंदे के अंदर abnormal amount of fat body पे डिपॉजिट होना शुरू हो जाए तो उसको हम ओबेसिटी कंसीडर करते हैं। इसके फैक्टर्स में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। आपका बहुत ज़्यादा आप जो है लिमिट से ज़्यादा फूड लेना, इमोशनल डिस्टर्बेंस, समटाइम्स हेरिड इनहेरिटेड भी होता है, आपके हार्मोनल ग्लैंड्स की जो होती है वो मेल फंक्शनिंग, वो भी जो है वो ओबेसिटी कॉज कर देता है। जब आपको पता हो कि आपको ओबेसिटी हो गई है तो उसके अंदर आपने अपनी लाइफस्टाइल को हेल्दी कर देना है, एक्सरसाइजेस करनी है, अपनी बॉडी के अंदर हैवी मील्स जो है उनको अवॉइड करना है, फैटी फूड्स के अवॉइड करना है और लाइफस्टाइल को जो है वो हेल्दी कर लेना है ताकि आप इस डिजीज़ से जो है वो प्रिवेंट हो जाएं। जैसा कि obesity is the mother of all disease, तो इसकी वजह से आपको बहुत सारे डिसऑर्डर्स भी हो जाते हैं। For example diabetes, heart problems और स्ट्रोक्स जो हैं ये इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड आपकी जो ओबेसिटी होती है वो आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को डिक्रीज़ कर देती है। फिर हम बात करते हैं बुलिमिया नर्वोसा की। बुलिमिया नर्वोसा एक आपके Digestion की डिजीज़ नहीं है बल्कि एक न्यूरोटिक डिजीज़ है। इसमें क्या होता है कि इंसान जो है वो बहुत ज़्यादा अपनी फूड लेना शुरू कर देता है और फिर इस खौफ से कि वो वेट गेन कर लेगा वो अपनी बॉडी से उस फूड को निकालता है और वो उसके लिए वो जो है वो वॉमिटिंग करता है, फास्टिंग करता है, जिसकी वजह से उनकी बॉडी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं वो इम्बैलेंस हो जाता है और उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है। अगेन क्योंकि ये आपके नर्वस डिजीज़ है तो इसको जो है इसके लिए आपको प्रॉपर थेरेपीज़ होती हैं एंड देन आपने इन्हें हॉस्पिटलाइज करना होता है क्योंकि ये लोग इतनी ज़्यादा वॉमिटिंग और फास्टिंग करते हैं कि उनकी बॉडी के अंदर जो फूड होती है या बॉडी के अंदर न्यूट्रिशन होती है वो डेंजर जोन तक डिक्रीज़ हो जाती है।
Then we will discuss the anorexia nervosa. Anorexia nervosa जो है ये टीन एजेस गर्ल में आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन है। इसमें ह्यूमन को अपना वेट जो है वो बहुत ज़्यादा लगता है, जिसकी वजह से वो फूड को अवॉइड करना शुरू कर देते हैं। और जब आप फूड अवॉइड करते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो डिक्रीज़ होना शुरू हो जाते हैं और आपकी बॉडी जो है वो अपने नॉर्मल फंक्शंस जो है वो मेंटेन नहीं कर सकती। अगेन ये एक मेंटल डिजीज़ है और इसको हम प्रॉपर साइकेट्रिक थेरेपी से जो है वो सही करते हैं। इसके साथ ही हमारा चैप्टर जो है वो एंड हो गया। आई होप आपको मेरे आज के बताए हुए टॉपिक्स अच्छी तरह क्लियर हो गए होंगे। This is Laiba Tariq from tutoria.pk signing off. See you in the next video. Take care. अल्लाह हाफिज़।